वाइगुरुजी का खाल्सा वाइगुरुजी की फते सिख चिंतन दी महानता इस गल विच है कि सिख चिंतन विच मनुख दे संपूरन समाज दे सिर्जिन दी गल किती गई है कोल जीवन जाच दसन दा सुनेहां दिता गया है इस दे नाल नाल तरम करम दे विच सब तों वड़ी गल जो किती गई है वे है कि बेजान वस्तानू पत्थरानू बुत्तानू मूर्तियानू पूजण तो मनुख नू रुकना चाहिज है क्योंके उनना कोल मनुख लई कोई सुनेहां नहीं हुन्दा वो उस विड़े दियां गल्ला ने जदो मनुख जे चेतन नहीं सी जदो उसकोड तरक नहीं सी जदो उसनू अकाल पुर्ख दे संबन वेचे सोजी नहीं सी आई गुरु नानक साहिब ने ए सोजी मनुख दे सामने परताखरू पिच रखी उनने एक आण पाव करवाया एक ज्ञान प्रगटाया इस हम एरे नू दूर कीता के पथरा ने बोलना नहीं पथर ना शीरवाद दे साक़ देया पथर ना कल्यान कार साक़ देया एक कोई जादू दी पटारी नहीं हम दी इस करके मनोखनू बत पूजा मूर्ती पूजा जा इस तरह दे किसे भी वैंपर मिच नहीं पहना चाहिए जा मनुक नो गयानक तरीके नाल अपनी सोच नबाणी चाहिए और अकाल पुर्ख दे जो एट्रीब्यूट्स ने उना विच्छों सब्तों पहला एट्रीब्यूट्स है कि उस दा वाहन शब्द है उस दा माजम जाहींपर की ता जा सकता है इसलिए अकाल पुर्ख दे संबंद विच्छ ये पगती पावना परगट करनी है ये शर्दा परगट करनी है ये प्रेम परगट करना है ता सबत दिरा ही इस दे नाल जुड़िया जा सकता है जा गुरू जो छाकार आत्मक रूप है जिसने नो अकाल प्रुखदा सुनेघा देने ऐसकोड जाया जा सप्ड़ा है इसलिए गुरु नानिक साहब ने आगाज कीता है इस गल्दा और बाकि बाणी कारा ने चाहे उना विच्पागत बाणी कारने जाहे गुरु बानी कारने उना ने सुनेहां देता कि बुत्ता दी पूज तों पिछे हटना चाहिए और बुतान दी पूजा राही कुछ भी प्रापत होड़ा नहीं जो तन्य पगत वर्गे पगताने संबंद विच्छ एस तरह नियां करामाता जोड़ियां गई हैं कि उसने पत्थर विच्छों अकालपुर्ख नू परगड़ कीता अकालपुर्ख आप जाहर होए यहोजी कोई गाल नहीं इदना दी करामात विच्छ गुर्मत यकीन नहीं कर दी गुर्मत बुत पूजा नू उकका पुका राद कर दीया है तो गुरु सांब इस पाश्ट तरते केंदेने के अंदे गुंगे अंद अनार पाथर ले पूजे मुगद गवा ओए जे आप डुबे तुम कहां तारनहार करमे ठाकर नदर ना आवे गड़ में पाहन लटकावे करमे ठाकर दा बहुत स्पाश्ट अर्थ है के अकाल पुर्ख मनुख दे अंदर ही वस्दा है उस दे कारवे चीह है उस दे अंग संग है उस तो दूर नहीं है ओस नाड रम्या होया है लेकन ओस नूँ मनोख पुल गया है एस कारण पुल गया है के ओस दे अंदर दूज दा पाव पैदा हो गया है ओकाल पुर्ख तो दूर हो गया ओदे नाड़ो होडी होडी तुट गया ओदे तुटन दे कारण ओस नूँ फिर तरले लेने पेंदे है लेकन इना तरलेंदा इलाज कोई है के अकाल पुर्ख दी संबंदी चेतन ता पैदा किती जावे उस दे वजूद दे विच उस दी होंद विच चाहे ओ होंद निर्गृन है निराकार है एबस्ट्रेक्ट है पाववा चिक है उस दी होंद विच यकीन किता जावे और उस संबंद वे जो कास्मक काशिसनेस है जो ब्रहमंडी चेतना है उस नाल जुड़या जावे तां ही मनुख अगे वद सकते और शांती दे संसार विच जा सकते सहे जनू प्राप्त कर सकते मन दी जो उड़ारी है उस तो मुक्त हो सकते काम करोद लोब मोहंकार तों शुटकार पासाकता है लेकन जे देवियां जा देवत्यां जा बुत्ता जा पत्थरा जा ताग्यात वीतां ते यकीन करन लगे जान दे ता पाटकन दा गेड मुक्ण बेच नहीं आउंदा जो पाथर को कहते देव ताकी बिर्था होए सेव जो पाथर की पाई पाए तिसकी काल ठाकर हमरा साथ बोलांता सर्ब जी को प्रबदान दानता ना पाथर बोले ना किछ दे फोक्ट कर्म नेफल है सेव बहुत ही सपाष्ट एदे तों सपाष्ट होर कोई सुनेहा नहीं देता जा सक्दा बड़े लोकानू कई वारे वह मुंदा है ये शांका हो जान दी है के ग जड़ों पड़ देैंे जड़ों विचार देया हुएँ पाठ कर देयां जड़ों विचार देया होंस देणाड जूड़त देयां ताएक – एक – शब्त अड़े अंदर उत्तरदा जाननında है गुरु साब ने कोई भी इस तरहLY दा सुवाल यदा हैं बाकी रएंड नहीं दत गногоर्ट साथ ज हिर भी सोब कर दोने ने और हर स्वालद गाए उतर दोने और भार्वं के लुद किरेद vos नियुद्ध मुझ्थ और मिढ़ा है और मनुख है ओ गुर्मत दातार नी नहीं रहेंदा मनमत दातार नी बन जाएंदा है इस करके जिनने भी सिक चिंतनार जुड़नवारे लोक है उननों इस पश्ट सुनेहा मिल जाएंदा है के अकाल पुरुख दी होंदनों सवी कार करन ले किसे दुनियावी निशानी दी जरूर आप ही कोई मूरती जांब बनालो फेर उस दी पूजा करनी शुरू कर दो फेर उसनुँ मत्धा ठेकना शुरू कर दो एस वेच कोई दलील नजर नहीं आओदी क्यूंके पत्थर ने ना अगवाई दे सकनी है ना कोई किसे किसम दी चेतना पैदा कर सकनी है ना मनुख नू कोई दातां दे सकनी है इस करके बुत्तां दी पूजा दे जिड़े रवाज पे होई ने उन्हानू सिख चिंतन मुड़ों राद करदा है और गुरु नानक साहिव ने मुकंबल इंसान दी मुकंबल समाज दी मुकंबल जीवन जाच दी सिर्जना कर लए इस किसंदियां सारी यह परपाटियानू रद कीता तो बहुत ही स्पास्थ्त केंदे ने विएंख कर दें होया ऑक्त बानी देए बडा ही स्पास्थ्त शब्द किक है गया शब्द कहने गर्म शह्ती ने जुनीबिवी बाणी है गुρ मुरू रूप्त चाहिए उपगाटानी दी और ये गुरु कर प्रेमियां दी बाणी मौजूद है उस बाणी दी रही गुरु साहब मनुख नू टोटल जीवन जाच कुल उसार जो है मनुख दा उस नू तबदील करन दा सुनेहां देने उस सुनेहें नू सवी कारणतों बेना असी अकाल पुर्ख दे नाल नहीं जुड साकद असी असल तरमदे नाल नहीं जुड साकदे असी गुरु गरंट साहब दी जोत नाल नहीं जुड साकदे ति जदों जोत नाल नहीं जुड दे तां फिर पांत दी जोगत तों भी वक्रे हो जाने हां